आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, this is a question. एक त्रिभुज PQR में PR पर एक बिंदु X और QR पर एक बिंदु Y इस प्रकार हैं। PR is equal to 10 centimeter, RX is equal to 4 centimeter, YR is equal to 2 centimeter and QR is equal to 5 centimeter. तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो हमारे पास जो विकल्प दिए गए हैं वे हैं, पहला विकल्प है एक्स वाई पी क्यू के समानांतर है, दूसरा विकल्प है P Q is equal to two X Y, तीसरा विकल्प है P X is equal to Q Y और चौथा विकल्प है P Q is equal to three X Y. तो अब हम इस प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर एक त्रिभुज बनाएंगे PQR। तो ये हमारे पास एक त्रिभुज है, त्रिभुज PQR। यहाँ पे हम इसके नाम दे देते हैं, ये P बिंदु है, ये Q बिंदु है और ये R बिंदु है। अब जैसा कि हमें बोला है कि PR पर बिंदु X है, तो हम मान लेते हैं यहाँ पर बिंदु कोई X है और QR पर बिंदु Y है, तो यहाँ पर कोई बिंदु Y दिया गया है। अब हम इन दोनों बिंदुओं को आपस में मिला देते हैं। तो बोला गया है PR जो है वो 10 सेंटीमीटर के बराबर है, RX जो है वो 4 सेंटीमीटर के बराबर है, तो यहाँ से ये 4 सेंटीमीटर, YR 2 सेंटीमीटर के बराबर है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे YR is equal to 2 centimetre और QR जो है वो टोटल वो 5 सेंटीमीटर के बराबर है। तो यहाँ से हम, हमारे पास हम यहाँ से YQ तो निकाल सकते हैं, YQ बराबर होगा QR minus RY which is equal to 5 minus 2 that is equal to 3 centimeter। और यहाँ से हमारे पास हम XP भी निकाल सकते हैं, XP बराबर होगा PR minus RX which is equal to 10 minus 4 is equal to 6 centimeter। अब जैसे कि हम विकल्प देख सकते हैं, इसमें बोला है PQ बराबर है टू एक्स वाई। हमारे पास PQ के बारे में कोई भी वैल्यू नहीं दी गई है, तो इसका मतलब ये इस विकल्प के बारे में तो हम कुछ नहीं बोल सकते हैं। तीसरा विकल्प दिया गया है पी एक्स बराबर है क्यू वाई। हम देख सकते हैं पी एक्स की जो वैल्यू है वो 6 सेंटीमीटर के बराबर है और यहाँ से क्यू वाई की जो वैल्यू है वो यहाँ पे हमारे पास 3 सेंटीमीटर के बराबर है, तो यह विकल्प भी गलत हो गया। चौथे विकल्प में कहा गया है पी क्यू बराबर है थ्री एक्स वाई, तो हमारे पास ना तो एक्स वाई की वैल्यू है ना ही हमारे पास पी क्यू की वैल्यू है। तो आइए हम पहले विकल्प के लिए देखते हैं। सबसे पहले हम इसमें जो भुजाएं दी गई हैं उनका अनुपात निकालते हैं। तो हम लिखेंगे R X upon X P is equal to जो दूसरी है हमारे पास R Y upon Y Q. तो जो वैल्यूज दी हैं उनको पुट करने पर आर वाई जो है हमारे पास आर एक्स बराबर है हमारे पास 4, एक्स पी बराबर है हमारे पास 6 आर वाई जो हमारे पास दिया गया है वो है दो सेंटीमीटर और वाई क्यू जो हमारे पास निकल के आया है वो है तीन सेंटीमीटर। जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री या सिक्स, तो ये बन जाएगा two upon three is equal to two upon three. इसका मतलब ये जो अनुपात है वो बिल्कुल बराबर है। और हमारे पास एक प्रमेय होती है और उस प्रमेय का नाम होता है आधार समानुपातिकता प्रमेय। आधार समानुपातिकता समानुपातिकता प्रमेय के विलोम से। आधार समानुपातिकता प्रमेय के विलोम से तो हमारे पास आधार समानुपातिकता प्रमेय का विलोम क्या कहता है? यदि हमारे पास कोई त्रिभुज है, उसमें से दो भुजाओं पर दो बिंदु दिए गए हैं एक्स वाई, तो उन दो भुजाओं में जैसे R X upon X P और R Y upon Y Q का अनुपात अगर बराबर होता है तो ये जो एक्स वाई है वो पी क्यू के समानांतर होगी। तो इसका अर्थ ये है कि हम कह सकते हैं कि हमारे पास R X upon X P बराबर है R Y upon Y Q, दोनों के अनुपात बराबर हैं, तो जो हमारे पास एक्स वाई है वो यहाँ पर समानांतर होगी पी क्यू से। तो इसका अर्थ ये है कि हमारा जो विकल्प यहाँ पर सही हो रहा है वह है विकल्प नंबर एक। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।